नाजरीन मैं हूँ डॉक्टर रादलगावरी डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर रोजनामा बीबीसी मेरे साथ हैं आस्मा और पाम जो के हमारे मुवाशरे की देहसी, जुल्म, ज्यादती और नाइनसाफी का शकार है जैसा के आप सब जानते हैं, के हमारी ये बेढ़यां ये बेहने गुर्बत की सताई हुई अपने बच्चों का पेट पालने के लिए, उनके तालीमी अख्रاجات बरदाश्ट करने के लिए उनके लिए अच्छी सहत की सहूलियात हासल करने के लिए अपने जजबात की कुर्बानी देकर अपने घरों से निकलती है और दोसरों के घरों में सफाई का काम करती है ये बहने जो चंद हजार रुपे के लिए सारा दिन काम करती है इनको इन पर लाखों और करोड़ों रुपे की चोरियां डाल दी जाती है और ना सिर्फ इन पर तश्द्द किया जाता है बलके इन को बिलाखिर पॉलीस के हवाले करके इन पर मकदमात धर्ज कर दिया जाते हैं मैंने ऐसे बहुत से केसिस देखे हैं जहां पर अदालतों में जाने के बाद इन पर लगाए गए इल्जामात घल्ट साबत होते हैं और इनको बाईज़त बरी कर दिया जाता है लेकिन ठाने से अदालत तक के सफर में जो मुश्कलात जो परेशानियां ये इनके बच्चे इनके घर वाले बरदाश्ट करते हैं क्या उनका अजाला मुंकिन है इन ही जुलमात का शकार होने वाली आस्मा से पूछते हैं कि उसके साथ ये वाक्या कब क्यूं और कैसे पेश आया जी आस्मा आप किनके घर में काम करती थी मिया दनान के घर काम करती है कितनी देर आपने उनके घर काम किया है? बारवे मुने तुम्हें स्टार्ट कीता सी काम तग्रीबन पांच से छे मुने आप उनके घर में काम किया है तो ऐसा क्या हुआ कि उन्होंने आप पर दस लाक रभी की चोरी का इल्जामाय कर दिया? मेरी प्राइगनीसी थी, मैं और कहे रही थी कर दो कर दो कर दो काम दो की बारावारा, अंटी ने तो ने गालबात कीती है मैं आपने कामचे मसरूफ होगी दर्वाजा बंद की ता फिर मैं कामचे मसरूफ होगी कोई चार पाइच दिन गुजरे ने तो उना ने मिन्धर लेब ला ले या उना कैकर कंडरा एंग्रोम चाहा में आई हैं उना ने दस लाकती मेरते चोरी पारूब अच्छा मुझे ये बताएं कि जब उन्होंने आप पर चोले का इल्जाम आयद किया तो उन्होंने आपको पॉलीस के हवाले किया या खुद ही आपके साथ बात चीत करते रहे या तफ़्जीश करते रहे उनाने मिनों अंदर अपने कार शामता कर तफ्षीश खोद कार दे रहे हैं फिर मेरे हजबंट ते मेरी छोटी पैना आए हैं उनाने के निके ताडी बेगम ने दास लाक चोरी कार लिया अपना रक्षा ते मोड सैकल वे जो हाडी मौंट पूरी करो मैं अपने हजबंटना विलाड़ पी अपनी पैनना मैं का मैं अगरी बंदा में दासर पे नहीं पार साकते सी तैसी 14 जड़े ना दे पैसे पर ये हैर मेरा हजबंट ते पैन मेरी टोर गे किन्ने दिन तक होना तौना तौना अपने को रख्या एह चलेगे ने ओना ने फिर आ अचिए नौना परास nettक किता मा ओर रिया को कि पहां आप्या मान poles या को पैसे मानना मैं का मैं चर्वा नहीं मैं पैसे नहीं पहर अच्छ्ड़ रो नहीं कहा है शウुमारी प्रेट्स वाले मंगवायय कुने नहीं को मैं शुमारी ंते मेरे वों प्रेज़ दे की मेरे नही अजिकवाल ऑने सारे मेल पलीश संजयानों और लेडिकासाटेबल दी लेडि को इसकी पलीस वाल इस थे शद्द कार दे रहे जी की कहने का अनुर बस एहाँ है इसवाल गंदियां गालां काट्वन हम पेले गड्रायम पिसे है नहीं आ तो कुछ आहीए मैं का सार मेरा आप्र वो फरके नहीं टेड़ तो आत्परा कारा सी दिन नंगयां कारिशन नहीं थे बहुत जड़े ना वर्ल्ड गंदेने मैं उद दसंते भी शरम हा रही है में नहीं किने देगा उना ते किस तरह उना तो आन्मजाद की था पहले तकार चे डेली मेरे को काम करवां तो पेखलार देशन फिर जिदो मैं ब्यूशन नहीं हंदर लाइए ज़िए फिर जिदन अफ एंडला देन सी नहीं उदन बहुत ज्यादा मेरे तबीयत खराब होगी हलके हलके परसनली और तान दी प्रॉब्लम है उनला पे हम इनु फिर भी ओश होगी मैं फिर उना ने आशन नू थाने चुकाड़ी के लिए अदर अच्छा तो अनूना कार्च रख है दा सी ते तो अड़ास बेंड नूना पुली स्टेशन जो बंद कीता दा सी हां जी उना नहीं सा पाकिस्तान में अकलियते महफूज हैं अकलियतों के बराबर के हGUक हासल हैं मैंने जब आसमा का केस देखा तो मुझे इसमें ये बात बिलकोल नजर नहीं आई कि यहाँ पर हमारी बहने बेटियां महफूज है आस्मा ने दस तारीख को स्याल कोट के मारूफ मरी रसीही जर्नलिस्ट जावईद गुल के साथ डिस्टरक्ट पुलीस आफिसर के सामने पेश होई और उनको बताया कि उन पर साथ दिन तक घर में राकर तशद्द किया गया है तशद्द करने वाले कोई आम लोग नहीं थे वो महकमा पुलीस के अहलकार थे जिन में से एक का नाम भी मेरी बहन ने अपनी गुर्तगो में बताया है और बाकी जो हैं वो एजाज खुद बतायेगा कि उसके साथ कौन से पलीस अहलकार थे जो उनके प्राइवेट ड्राइंग रूम में जाकर मेरी इस बेहन पर जल्म करते रहे मैंने ये डाकुमेंटेशन मेरे पास मज़ूद है जो इसकी बेगनाही का सबूत है कि आसमा ने दस में को डिस्टिक पलीस अफिसर स्याल कोट को ये एप्लिकेशन मूँ की कि मुझे हिपसे बेजा में रखा गया है और मुझे पर तिशद्द किया गया है इसके साथ ही इन्होंने सरदार बेगम होस्पिटल से अपना मेडिकल भी हासल किया इसको कमजोर समझते हुए लावार्श समझते हुए इसकी एप्लिकेशन पर ना तो मुझे मान को बलाकर उनसे पूछा गया और ना ही इसकी दादरसी के लिए इसे पुलीस स्टेशन बलाया गया बलके लाइल्मी में ही इसकी दरखास को दाखल दफ्तर कर दिया गया कि हमारे खलाफ दर्खास्त हो चुकी है तो उन्हों ने 17 में को मतलका थाना सिवल लाइन में अप्लिकेशन मूव की जिस पर फौरी एक्शन हुआ और आस्मा के खलाफ चोरी कम कदमा दर्श कर दिया गया ये F.I.R. भी हमारे पास मजूद है इसमें देखें कि जो इन पर इल कर रही थी क्या वो उनके लिए नामालूम थी मैं इस वीडियो के जरीए डिस्ट्रिक पलीस आफिसर साहिब से मतालिबा करता हूँ कि आपके आफिस और आपके घर के बीच में ये थाना है जहां पर ये नाइनसाफी हो रही है तो मैंने बहसियत एक जर्नलिस्ट आपकी का कारकर्दगी को बेहतरीन पाया है और रजाना हम अपने अख़बारात में आपकी तारीफ करते हैं आपकी कारकर्दगी को बेयान करते हैं मुझे हैरत है कि आपकी नाक के नीचे होने वाले इस वाक्या का आपको इलम नहीं तो मैं आसमा आपको यकीन दलाता हूँ कि मेरी स हाफती बरादरी, मसीही तहरीक बैदारी की लीगल टीम और स्याल कोट की तमाम मजभी क्यादत आपके साथ है हम आपके शाना बशाना खड़े हैं हम आपके इंसाफ के लिए आपके साथ हर जगा पर जाने के लिए त्यार हैं